हमारे गुरु दाधा भगवान, गिता भगवान, आम्मा जी को नमन है, साश्टाम प्रणाम है थोड़ा सा हम लोग बीच में मेडिटेट कर लेते हैं न? मेडिटेशन में क्या करना होता है? जो बिलकुल नए हैं ऐसे चलते हैं, कभी नहीं किया मेडिटेशन और आज पहली बार बैठेंगे ये मुद्रा ये वाली होती है, इसको अपनी थाइस पर रख लीजे गोटनों के पास में आखों को आराम से बंद कर लीजे आखें बंद हैं और आपकी जो पुतलियां हैं, ब्लैक आपके जो पोर्शन होता है वो सामने देख रहा है ये पोजिशन बननी चाहिए पुतलियां नीचे गई और आपका मन चलना चालू मन चलना शुरू और आपकी पुतलियां सीधी हैं आख खोल के करिए, आख खोल के बिल्कुल सीधा देखिए सामने भगवान जी और जो भी दिख रहे हैं आपको प्लेन चीज देखेगा हिलती वी चीज मत देखेगा बिल्कुल सामने देखिए सास को हलका सा खीच लीजे और रोक लीजे कहीं भी कहीं भी जहां आपको ठीक लगे, वहाँ सासों को रोक लीजेगा आखों को खोल के रखिए आखों को खोल के रखेंगे, सामने देखेंगे और सास को रोक लेंगे कहीं भी खीचते में, निकालते में, कहीं भी सास को रोक लीजेगा दो सेकिंद, चार सेकिंद के लिए बस और आपका मन नहीं चलेगा मन में कोई विचार नहीं आएगा दो सेकिंद, चार सेकिंद के लिए, जब तक आपने सांस रोकी है आपका मन नहीं चलेगा, आपके कोई विचार नहीं आएगा छोड़ देंगे तो मन नेचरल हो जाएगा जैसे चलता है वैसे चलेगा, आपको पता नहीं चलेगा मन चल रहा है नहीं चल रहा है पर वो अपने हिसाब से हो जाएगा पानी का फलो जैसे बहर आए, बहर आए, बहर आए ऐसी मन भी चलता रहेगा चलता रहेगा ऐसी स्थिती मन की बन जाती है तो जब आप सांस को रोगेंगे तो मन रुख जाएगा पर आप सांस को दोर समय नहीं रोख सकते पर एक सेंपिल हुआ, एक उधारन हुआ, एक सेंपिल हुआ हमारे सामने कि किस प्रकार से मन रुका हुआ क्या होता है, मन की रुके हुए क्या स्थती होती है, मन का शान्त होना क्या होता है फिर से एक बार करेंगे सास को आराम से खिंची लिजेगा कहीं भी रोग दीजेगा बले निकालते में रोग दीजेगा दो सेकिन चार सेकिन के लिए देखिए आखें बिलकुल सीधी सामने नीचे नहीं हो नीचे यह पलके खुली हैं जैसे भी हैं पुतलियां बिलकुल सामने स्ट्रेट तो अब हम पलकों को आराम से बंद कर लेंगे पुतलियों को सीधा रखेंगे सामने इसमें थोड़ा दम लगेगा आपको क्योंकि पुतलियां नीचे जाना चाहती हैं यह उनका सुभाव है सांस को फिर हलका सा खीच कर कहीं भी रोक लीजेगा पुतलियां सीधी सामने पलकें बंद हैं आखें बंद हैं आपको ठीक लगरा होगा और इसके बाद अब धीरे धीरे आपका मन चलना शुरू हो जाएगा जो हमारे लिए अभीष्ट नहीं है जो हमें पसंद नहीं है जो हम नहीं चाहते तो आपका मन चले बस तभी तक ठीक है तो यह दो मिनट का तीन मिनट का मेडिटेशन कुल मिलाकर पांसाथ मिनट का मेडिटेशन हो गया गुरु भगवान के शुकराने हैं